नास्कार मैं हूँ अमन शुक्ला आप देख रहे हैं वीके न्यूज जैंपी ये वीडियो देखे वीडियो में देख रही हैं ये 50 साल की महिला हीरा बाई हैं लोग ने हीरा बुआ कहकर पुकारते हैं हमारे समाज में जिन समशानों में महिलाओं का जाना वर्जित माना जाता है हीरा बाई उसी समसान में बीते 24 साल में 15 से ज़्यादा बेसहारा सवों का अंतिम संसकार कर चुकी हैं हीरा की माने तो वो इतने लोगों का अंतिन संस्कार कर चुकी हैं कि अब तो उनको गिंती भी नहीं आग बोपाल की पुराने शहर के मालीपुरा में रहने वाली हीरा भाई का एक बेटा भी है जिसका नाम मोहित है वो graduate है लेकिन शवो को जलाने के इस नेक काम में वो भी मा की मदद करता है उसका कहना है कि मा केली हो गई थी तब किसी ने उनका साथ नहीं दिया था इसलिए वो मा को ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकता था हीरा भाई का कहना है कि उनको शवो को जलाने के इस काम में इतनी खुशी मिलती है कि वो इस बात को शब्दों में बया ही नहीं कर सकती कुरनाकाल में भी हीरा भाई ने एक भी छुटी नहीं ली थी और दर्जनों से ज़्यादा शवो का अंतिम संसकार किया था हेराबाई शवों को समसान तक लाने लगड़ी कठा करने और अन्य सामगरी की ब्यूस्था करने का काम अकेले ही करती है जब पूरा देश बंद था घर से निकलने और आवा जाही पर पाबंदी थी लेकिन उन्हें अस्पताल में जब भी कोई ऐसा परिवार मिलता जो अंतिम संसकार करने में मदद की जरूरत पड़ती तो वो तुरंत उसके पास जाती थी और उसकी मदद करती थी हैरानी की बात तो यह है कि इनों ने छोला और भदभदा विश्राम धाट पर कई अंतिम संसकार परिजनों की मौजोद्गी में खुदी किये और आर्थिक रोप से परिजनों की मदद भी की पर जोनों के पास कई बार घर लोटने के पैसे बे नहीं होते थे तो हीरा भाई उनको पैसे और खाने के पैसे टिकट देकर उनको वहाँ से भीज़ती थी हीरा भाई सभी प्रकार के शबों को जलाती थी चाहे उसका कोई भी धर्म हो हिराबाई कहती हैं कि इश्वर ने सिर्फ दो धर्म बनाए हैं एक नर दूसरा नारी हिंदू मुस्लिम तो इंसान ने खुद बना लिया है हिराबाई ने अपने काम से जुड़ाई कैसा किस्ता साज़ा किया जिसे सुनकर आप भी दंग रहे जाएंगे हिराबाई ने तीन साल पहले के बाद बताते हुए कहा कि भतीजे की बरात निकलने वाली थी तब पुलिस का फोन आया कि एक शवकांतिम संसकार करना है इसके बाद हिराबाई तुरन थम्शान गई और शवकांतिम संसकार कर फिर अपने भतीजे की बरात में शामिल हुई फिलाल हिराबाई जो काम कर रही है वो वाकई में काबले तारीफ है क्योंकि हिराबाई ऐसे लोग आज की दुनिया में मिलना बहुत मुश्किर है इस खबर में सिर्फ इतना ही खबर कैसी लगी के मेंट कर जुरू बता है साथ ही खबर पसंद आये तो दोस्तों कि शास्वेर भी करें और मत्य प्रदेश चेजुड़ों यह सही खबर देखने के लिए देखते रहें विक उनुष जम्पी ताने बाद